मैं विकास विश्वकर्मा आप सब का स्वागत करता हूं विकास स्टेडी पॉइंट में तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्लास 12 का चाप्टर नमबर 9 जिसका नाम है वैस्वी करड यानि की ग्लोबलाइजेशन देखे बच्चों यहां पर मैं आपको बत आपको वह सारे कोशन बताए जाएंगे कि जो कि आपके एक्जाम पॉइंट अब व्यूस से बहुत ही जाथा इन्पॉर्टन रहेंगे ठीक है अध्यान से समझेगा बाकी मैं एक चीज़ और बता दू आपको कि अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो भी तो सबस्ब्सक्राइब कोशन की बात करने वाले है कि कर रहे हैं और कुछ बच्चों के लिए और कर देंबDay कैसे वेतल हमें पता है कि साथवी आटवी और में जहां जहां भी बात किया जायए चाहिए एकोनॉमिक की चाहिए बात किया जाए सस्टी की हर एक जगह पे वैस्वी करण के बारे में दिया गया है लेकिन हो सकता है कि आपने ध्यान निए दिया लेकिन फिर भी आज मैं आपको बताता हूं की globalization होता क्या है इंग्लिस में इसको globalization कहते हैं और हिंदी में वैस्वी करण कहते हैं देखिए हमें पता है हमारे बिस्व में बहुत सारी country हैं जैसे कि आश्रेलिया हो गया यहां पर इंडिया हो गया जैसे अफ्रिका हो गया इसके लवा यहां पर बात करें तो दच्छडी अमे चीजें होती हैं कुछ ऐसी होती हैं जो दूसरे देस में जानी योग होती है वह क्या करते हैं और दूसरे देस में भेज देते हैं जैसे मां लो आप डिके में मैडे जैसर वालों ने तो मतलब क्या है अमेरिका कई यह ज़όσती संस्कृत सब्सक्राइब आपको पता हैं भारत आध्यात्मिक देस है यहां पर अगर मैं बात करूँ कि जो गुरु area ONE कि कभूमी एकыми पर appears भूमी है जहा Hetax बहूत ज्यादा इंक्पोर्टन्ट है अपको पता है वह भगत गीता रमायन सी दो सारी चीछे हुई तो इस जगह को सबसे जाथा better माना जाता है और यहां के जो पुष्तक है जैसे भगवत गीता in सब चीजों को अनेन देसों में जैसे हो गया इंग्लैन्ड में जैसे हो गया अमेरीका में जैसे अन्य अन्य देशों में भीजा जाता है और वहाँ पर बड़े इंग्वर्सिट्यों में पढ़ाई जाती है लोग पढ़ते हैं विकॉज अग्लोब अग्लोब लाईजेशन तो बिसकली ग्लोब लाईजेशन एक ऐसा प्रोसर्स है जिसमें एक देश की चाहिए प्रोडक्ट होती है चाहिए कोई चीज होते है उसको एक देश से दूसरे भीजना ही वैस्वी करण कहलाता है इसका definition आप देख लिजिए अच्छा इसका होने से मतलब क्या हुआ कि जैसे माल लिजे कि एक देश है यह दूसरा देश है तीसरा है चौथा है पांचवा है तो यह जब आपस में एक दूसरे से जब वैपार करेंगे लें दिन करेंगे तो इस्तिति के से globalization देशों में मजबूती लाता है ठीक है ना कि दूरिया लाता है तो यह समझ के रखिएगा तो वैस्वी करण से किसी वस्तु सेवा या पूजी का एक देश से दूसरे देश में परवाह होना परवाह का मतलब होता है दूसरे देश में जाना दूसरे देश में चलना आज के टाइम पर हम दिल्ली जैसे सहरों में रह रहे हैं तो मैं पर मैट्रो चल रहा है मैट्रो की सुरुआ सबसे पहले जापान में हुई थी जापान की वज़े से फिर इहां पर अपने इंडिया में आया तो यह चीज़ ए जो टेक्नोलोजी जापान की है और धीरे-धी हम करके ऐसी बहुत सारी चीज़े हैं जैसे ट्वेटा कंपनी हो गई ठीक है वह भी जापान की है तो उन से हम क्या करते सीखते हैं और सीखने के बाद अपने इंप्लिमेंट कर देते हैं साथी साथ बर्गर की बात करूँ तो जैसे मैटी का आप में एजांपल तो मैंने ब बात के जाए तो यह जो जिन्स है यह जो मजदूर है जो फैक्टर में काम करते हैं उन लोगों के लिए बनाया गया था और इतना बड़े-बड़े जिन्स से होती थी जो जूला टाइप में जिन्स से होती थी इसलिए बनाया गया था ताकि जो लोग काम कर पाएं और जो क तो यह दिख की एक एक ऐसा एक ऐसा लिक्वीड है जैसे हम किसनी बेक्टीरियां होती है। कुछ अच्छी बेक्टीरिया होती है। कDINGस खराब ऐसंटी है। तो यह अगर ट यह की वैक्टीरियां को वैक्टीरिय Lebenss OUT 있어서 on campus फटले का सिक बॉझे तो आप सब को पता होगा कि गर्मी का टाइम चलता है तो पैपसी कितना ही जादा हर एक वेक्ति के लिए जरूरी होता है जरूरी क्या होता है अब लोग नीड बना ली है पहले का अब घड़े के पानी से भी काम चल जाता था लेकिन आज के टाइम पर प्रीज ना हो घर में तो फिर मज़ा ही नहीं आएगा तो यह सारी चीजे हैं तो यह कहां कि यह जो चीजे अपने देश की वो तो चलती है साथी साथ बात करते जो दूसरे देश में जाकर प्रशिलित हो जाती है तो आई होप सो आपको समझ में आया होगा यहां पर देख लिजिए साधारण सब्सक्राइब होगा अगर अगर हम नेक्स्ट बात करेब बताएं आज का प्रशन है कि यृप जल्दी से लपीजि का फूल फॉर्म आप यह इससे ही रिलेटेड होता है इससे ही रिलेटेड होता चलो एक चीज तो मैं आपको बता देता हूं जी मतलब होता है जलुक्त सक इस वज़े से आप लोग कोश्चन का जवाब जरूर दीजेगा उन सभी चीजों को मैं चेक करूंगा और आपको बता दूँगा कि हाँ सही है कि क्या है गलत होगा तो उसको मैं सही करवादूगा सही रहेगा तो हट देके अपना प्रूब कर लेंगा ठीक है अच्छा एक च दाउनलोड नहीं किये हो तो आप जाकर हमारा डाउनलोड कीजिए अप में बहुत सारे बच्चे स्टडी कर रहे हैं और वहां पर बच्चों को सब चीज मिलता है चाहे वहां पर नोट्स हो गया चाहे इंपोर्टन कोश्चन होगा चाहे सांपल पेपर हो गया चाहे डाउ करते हैं कुदी हम कॉल करते कुदी पूछते की क्या है कैसे है बाकि अगर मैं बात करूं आपको किसी भी सब्जेक का नोट चीए चाहे हिस्ट्री पोल्डिकल जिवर फिसकल एजूकेशन सोसलोजी किसी भी चीज का अगर आपको नोट चीए तो 701912793 पर मैसेज किजिए ठीक है यह हम कोशिस करेंगे डिस्क्रिप्शन में लिंक देलवाने की कि वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं या फिर आप में हमारे पर मैसेज कीजिए वहां से आप किसी भी सब्जेक्ट कर नोट्स आप ले सकते हैं नेक्स्ट बात कर लेते हैं और यह दूसरा वाला कोस्टा आप ग particular के स заним सकृप्रवाव right perse जयादनी को मिला है जैसे वर्तमान92 समय में लोग क्या खाते हैं लोग क्या डेखते हैं क्या पहनते हैं इन सबी पर व case चीज हमारी क्या होती है संस्कृती होती है जैसे पहले की बात करो तो खान पान में बदलाओ आप खुद ही सोचो कि आज के टाइम पर जो हम फूड काते हैं उसमें से कितने ऐसे फूड्स हैं जो कि हम दूसरे देशों से मलग दूसरे देश का है ठीक कौन कौन से चीजे हैं आप खुद ही पता लगेगा कि यार जो हम चीज आज के टाइम पर चाहे पिज्जा हो गया बर्गर हो गया चाहे हम चौमीन यूज करते हैं यह कहां कि दूसरा कंट्रियों की है लेकिन क्या है दीरे-दीरे हम जाते हैं आप चीजों को देखते हैं अच्छा लगता है फिर बढ़िया डंग से ठीक है नेस्ट बात करते हैं पहना है बदला जैसे कि मैंने आपको बता है जिन्स बगरा आ गया बहुत सारे मॉडर्ण लड़कों को समझ में आता है कि लड़कों में बहुत कम वैराइटी देखनों की मिलती है लेकिन आज के टाइम पर गल्स की बात कर जाते है कि चीजों के अपना रहे जाते है कि पंचिम की चीजों को ज्यादा अपना रहे क्यों अपना रहे क्यों कि जभिए जब्लफट है जब डेवलेफ्ट है तो चाहते हैं कि दूसर देश में उनकी भी MNC Company अस्थापी तो इस वज़े से आगे बात करते हैं विदेशी तेवहरों का परशलन जैसे हम देखते हैं हम क्या मनाते हैं चलो एक जामपल की बात कर लेते हैं जैसे हम देखते हैं क्रिसमस मनाते हैं और इसके लाम यह वेलन्टाइन डे मनाते हैं या बहुत से ऐसे तेवहर हैं जो कि हम मनाते हैं जो कि विदेशी है कोई लेना देना नहीं था इंडिया से फिर वहीं देखते देखते सब सिख जाते तो वही चीज है आगे विदेशी फिल्मों का प्रसलन यह तो बताने वाली आप खुछ जानते हों कि जो फिल्म है यहां पर चलती है ठीक है आगे रॉक संगीत को पसंद किया गया रैप आज के टाइम पर देखो जितना हिंदी गाना लोग पसंद नहीं करते हैं उतना ज्यादा रैपिंग पसंद करते हैं इसके लाओं महिलाओं की इस्तिति में सुध भूत बनती जा रही है लेकिन यहां पर देखे पॉस्टिव है तो डिस अडवांटिस भी है कई सारे लोग ऐसे हैं कि जो इनी सब चीजों का फायदा उठाके गलत काम भी कर देते हैं तो यह सबसे बड़ी दिक्कत वाली बात है आगे बात करते हैं जीवन सहली में बदला किया है यसका मुदलब क्या हूआ? संस्क्रितु का धरोहर का मलब क्या है जैसे मालों की अमाली ट्रडिसयन क्या था लड़किया थी वह उसमाडिक पहनते हैं जो उसके बास साधि के बाद लोग साड़िया पहनते थी इसका लमा अगर मैं पूर्सों की बात करूँ तो 65 पहना करते थे लेकिन आज के टाइम पर देखो आज के टाइम पर हम अपने हर एक चीजों में बदलाव कर दिया है और साथी के बाद भी हम नहीं परकार के ड्रेसेज यूज करना यह सारी चीज हो रही है ठीक है तो इस संस्क्रिक्तिवों को भूल जाने यह सही बात नहीं है तो यह चीज है हमें पता है कि वैस्व करण से हमारे पर पर परभाव पढ़ता है लेकिन इतला भी परभाव मत करो कि अपनी चीजों को भूल जाओ ठीक है नेक्स्ट बात कर लेते हैं आगे समस्ते आर्थिक आज के टाइम पर आपको पता है कि एक देश की पूजी दूसरे देश में जाती है आज देखिए सारे लोग अभी आप क्या देख रहे है अभी आप देख रहे हो यूटूब ठीक है यूटूब पर पता है कि जब एक टाइम पर अच्छा खासा जब आपका चैनल चलने ल दूसरे देश का पैसा तो इस वज़े से आपको समझ सकते हो कि वैस्वी करड़ के वज़े से आर्थिक परभाव कितना पढ़ रहा है आगे बात करते हैं मुक्त बजार बेहुस्था को अपनाएगा इससे बजार का रूप बदला मुक्त बजार बेहुस्था के मिलब क्या वह अपने प्रोडक्ट को हर एक देसों में भी आफिए कर रहा है रहो है कि वह देश के प्रोडखेक्ट के चलाए हुआ है हैं तीसरे का बाउराष्ट्री कंपणियों का प्रचार में इंडिया में अगे बात करते हैं सभी देश अपनी इंप्रोफित होना जिससे विकास की प्रकरिया में फोर प्रॉफित और आगे इससे लोगों को रोजगार मिला है आगे बात करते हैं विक्सित देशों की कठोर विजा नीथ जो विक्सित होते है याणि की जो मझबूत होते हैं इनकी विजौनीती बहुत ज्यादा कट हो ia आप इसली दुबाई में नहीं आ सकते आप इसली अमेरिका में नहीं जा सकते जब तक आपके पास भी जाना हो ठीक है लेकिन आगर आप छोटे देशों में जानी की बात करोगे तो यह चले जाओगे तो यह चीज़ है नेक्ट बात के लेते हैं कि इस्तिति मजबूत हो गए इंट्रेशनल मोनेटरी फंड व्ल्ट ट्रेड और व्ल्ट बैंक यह जितनी भी चीज़े में आपको बता रहा हूं यह है एजंसिया जो कि आपको पता है कि जब हमने सिक्स चाप्टर किया था अंतराश्टी संगटन उसमें हमने इस उसको प्रभाव से गरीब देशों को ज्यादा नहीं हुआ क्योंकि आपको पता है अमीर देश को होगा अरे एक देखो कहने का मतलब यह है कि अगर आप अमीर हो तो आप पैसा लगा लोगे और बदले में क्या होगा यहां के देशों को जो लोग है इनको आप रोजगार देदो कोई देश का व्यक्ति कमा रहा है तो कहते हैं डॉलर कैसे कमा रहा है कुछ ना कुछ तो घपला किया है लेकिन आज के टाइम पर देखो ओन लाइन इतने सारे काम हो गया है कि आप डॉलर से लेकर हर एक देश की पैसा है उस चीश को कमा सकते हो ठीक है आगे इंटरनेट औ झिस्तार होते चले गए और आज कितने लिवर्थ में चलरी कि अरहा आपको घरब सकते हो के देख सकते हो कुछ त थे नबर के पोछए satisf सकते हैं पहला सकती है वैस्वी करण ने भारत को बनाने में और किया रोल प्रौच्वीxo से निभाया और दूसरा है कि भारत ने वैस्वी करड़ को बरकरार रखने में क्या रोल निभाया ठीक है यह कोशन पूछता है कि वैस्वी करड़ ने भारत को कैसे प्रभावित किया और भारत ने वैस्वी करड़ को कैसे प्रभावित किया तो आपको पता है वैस्वी करड़ को वज़े से अन्य अन्य द देश भारत को एक बड़ी मंडी के रूप में देखते हैं और अपने देश की प्रड़क्ट सर्विसेज उनको इंडिया में भेजते हैं यहां के यहां के लोग को आकरसित करने के लिए कई परकार के उपाय करते हैं जैसे आप देखते हो दिवाली में आप देखोगे तो बह मेना कमाल है तो इस वज़े से कोई गारेंटी नहीं है तो वही चीजा है कि आप देखो दूसरे देश की जो चीजे हैं जो प्रड़क्ट हैं अपने देश में आती है ठीक है लेकिन हमें अपने स्वदेशी जो समान होता है उस चीज को ज्यादा यूज़ करना चाहिए क्य जैसे आप देखते हो कई सारे लोग आते हैं अन्य जगह पर जाकर बस जाते हैं यूरोप और अमेरिका की पश्चिमी संस्क्रितिया बड़ी सिगरता से भारत में फैल रही है जैसे कि मैं आपको बताए कि पश्चिम की जो देश है वह बहुत ही सिगरता से चीजों को सामन बैस्वी करड़ का इसर माना जाता है और सकते हुआ म भारत को किस हद प्रभावित बात करें कि भारत को कैसे प्रभावित किया हैं बहुत कि भारत ने भी कुछ सीमा तक प्रभावित किया जैसे भारत से अधिक लोग विदेशों में जाकर अपने संस्कृति रिती रिवाजों को बढ़ावा दे रहे हैं साथी साथ बात करें तो भारत में उपलब्द सस्ते स्रम सस्ते स्रम के वज़े से भारत मलब विश्व के अन् अपने अपने स्रम को देता है और इसकी वज़े से देश दुनिया का जो ध्यान है वह आकरसित होता है भारत के ऊपर आज बात करते हैं भारत ने केंपूटर तरह तक्निकी के छेत में बड़ी सिगरता से उन्नती करके विश्व में अपना प्रभुत जमा लिया है यानि कि एक चीज मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर आप इंडिया की चीजों को मलब इंडिया की लेते हो तो जाहिए से बात है इंडिया को बढ़ाने में ज्यादा ज्यादा ध्यान देना यह नहीं कि जैसे दूसरे लोग करते हैं कि पढ़ लिख लिए और ऑफर आगया अमे देश को आगे करना है तो इस वज़े से अगर आपको अगर अच्छा कुछ बन जाते हो तो हमेशा यह सुचना कि अपने देश को ही कैसे आगे बढ़ाएं ना कि किसी दूसरे देश को ठीक है ना तो यह चीज है नेक्स्ट बात कर लेते हैं कि सकरात्म और नकरात्म सब्सक्राइब करते हैं कि इनके सब्सक्राइब करते हैं कि यानि के टेक्नलोजी और इंटरनेट में के मामले में विकास देर देर होई रहा है साथी साथ बात करते हैं तो रूडिवाधिता को खत्म कर दिया गया जो अन्दविस्वास था उसको खत्म कर दिया गया तो यह क्या है सब सकरात्मक ही परभाव है ना आगे बात करते हैं वस्त्यों का परभाव बहुत तेरी से ही बढ़ता जा रहा है नेक्स्ट बात करते ह और विकसित देशों को ही हुआ किसको विकसित देशों को ही वा आगे दुनिया के विभिन वर्गों के लोगों ने इसका वीरोध किया क्यों कि हम बैस्वी करड़ में इतने डूब जाते हैं कि अपनी संत्किर्टों को नुकसान कर बढ़ते हैं से चीज घल्थ है आगे विध गरीब व्यक्ति है जो देश गरीब ही है जब देश ही गरीब है क्यों कैसे अमीर हो सकते हैं पूपर करने के विशन वैंकर को सकते हैं में के। नम्मर का कोउष्चन है कि वैस्ट कते संदर में विकासील देशो मैं राज की बदल ती भुंका का आलोशना और मुल्लायंगन कीजिए इसका मतलब क्या है पहले को समझ लिजेगा कि वैस्वी करण की वज़े से जो विकासिल देश हैं विकासिल यान की जिनका डवलप्मेंट हो रहा है वो जैसे देश हैं उनके राज्यों की बदलती भूमिका की आलोशना कीजिए चलो एक इंडिया में अपने तरीके से चलाएंगे तो राज्यों के प्रसाशन में दखल अंदाजी हुई कि नहीं हुई और राज्यों की जो भूमिका हुई भूमिका में भी कमी हो जाती है क्यों क्योंकि आप जब दूसरे देश को मौका देतो हूग वो काम करने के लिए तो इससे आपकी ताकत कम होती है यही चीज है दुबारा समझ लीजिए मेरे कहने का मलब क्या है कि वैस्वी करण के वज़े से अन्यने देश अपनी अपनी जो प्रोडक्ट सर्विसेज यह जो भी है वह दूसरे देश में इस्टेबलिस करते हैं तो अपना मनमर्जी करते हैं अपने अपने हिसाब से वह काम करते हैं ठीक करता है अज में समझ में आ जा जाना चीये कि जो भी जापान करता है या फिर जो भी कुछ भी करता है उस चीज में इंडिया के या किसी भी देश के राज्यों की सहमती होती são तो ही वो करता है अधर्वाइस नहीं करता है तो हमें दोनों पॉइंटों को लिखके रखना है तो अभी इसको पढ़ लेते हैं चीजे समझ में आ जाएंगी देखे क्या लिखिया है वैस्वी करण के कारण विबिन देशों में राज्यों की भूनका में बदलाव अवस्त्य ख气लके आया हुए है आज कोई विखक necessary just found a होने होने का सपना नहीं क्यों मिया क्योंकि क्यों कि क्यों कि दोर में हर एक विकास क्यों निर्मार करना पड़ता सब्सक्राइब करना चाहता हूं कोरेड शुतंत् प्रत्यों प्रत्यों को को, क्या है यानि कि कहा जाए तो competition के दौर में अपने प्रड़क्ट को सब भी बेच रहे हैं आगे राजी सरकार द्वारा आयाक निर्यात के नियम निधार करने में बदलाव आया है और अब permit passport license आगकी बादिता में कमी आई है मलब क्या है कि पहले एक देश से दूसर देश में जाना होता था तो बहुत सारे प्रोसेसों को करना होता था पासपोर्ट होना चीए बीजा होना चीए कई बार तो चेकिंग होती थी क्या क्या जो सामने वाला बंदा आ रहा है सही है कि नह जा नियंतर रखने में उतने ही ताक tv नहीं रहे है क्या है कि वैसुदे की पृविश्या के प्रभुसत्ता को इंयर्धा यह से चीज़ों करने तो क्या दिक्कत है आगे ईसलिए राजियों द्हारा बनाई जाने वाले नीजी की नीतिया कर्वचारियों की छटने सरकार अनुदान में कमी और किरसी से संबंद नीतियों पर वैस्वी प्रभाव देखने को मिलता है तो साथी साथ अगर मैं बात करूं तो कोई भी राज कोई प्रकार की नीतिया बनाता है चाहे वो किसी भी चीज़ से रेलेटेड हो उन सभी चीजों पर वैस्वी से समझेंगे क्या आप निच्स बात करतें कि वैस्पी करने में संस्क्रित को बढ़ाबा दिया संस्कृति में भेध व कई सबसे पहले मैं बात करूं तो अगर देखा जाए और संज्कृति समरूपता भी होई है अब तर किया हुआ को सबसे पहले समझें, यो सन्स्कृतिक विभिनल exercise का मदलब क्या मेरा इंडिया है और इंडिया में पता है कि भू सारे ध्रमों के लोग रखते हैं थे कोई वी एक संस्किर्थी उठा लेते हैं अब होता क्या है कि दूसरे ते जो होते जो मादो अमेरिका वाले हो गए अमेरिका वाले क्या करते हैं अमेरिका वाले अपने प्रोडक्ट सर्विसेज या जो भी नीतिया होती है उस चीश को भारत में आके क्योंकि वह दूसररे से आ रहे हैं तो इससे क्या हुआ होई हुई की नहीं हुई हुई ही न तो पहली यह चीजै पर दूसरी चीज 요स आ अगर तो यहां नहीं कि कहा जाए तो जहां पर एक ही संस्कृती थी वहां पर तीन- तीन संस्कृती हो जाएगी क्योंकि तीनों देशों की संस्कृति आपस में मिलती जोलती है तो यहां पर अगर देखा जाए तो सम्रूपता हुई की नहीं हुई क्योंकि इस देश में तीनों संस्कृति चल लिए इस देश में भी तीनों चल लिए इस देश में भी तीनों चल लिए है तो यहां पे आप लिखोगे नहीं ठीक है अगर आप हाँ भी लिखते हो तो आपको यह दोनों पॉइंट जैसे मैंने explain किया वैसे explain करके दिखाना पड़ेगा अगर आप simply लिखते हो नहीं तो इसका तर्क देना पड़ेगा तो देखिए क्या लिखा है कि हम इस तर्क से सभमत नहीं कि सांस्कृत बढ़ रही है क्योंकि कि सांस्कृत तो यह जैसे कि इसे हमारी निकटता बढ़ रही है जैसे कि उसे लोग का माना है कि आज पूरे देश में मैकडूनाद्री करड यानि कि संस्कृती है यानि की मैकडूनाद्री करड का मलब क्या होता है कि संक्रिति देसों में भी फैल रही है तो इसGO में बढ़ेगी जैसे कि मैंने बता है पर एक संस्क्रित की संस्क्रित तो देखिए आगे बात कर लेते हैं आगे एक सेकेंड नेक्स्ट बात कर लेते हैं तो देखिए क्या लिखा है कि अगर देखा जाए तो अमेर्थी संस्कृति थोपी जा रही है आगे इसलिए नीली जिंस का प्रचार हर देश में बढ़ रहा है निली जिन्स का प्रचार हर देश में बढ़ रहा है लेकिन इसका दूसरा पहलू भी है कि आज निली जिन्स पर भारती खादी के बने कूर्ते का चलन है यानि कि अगर कहा जाए जो निली जिन्स है निली जिन्स जैसी मिलती जूलती है हम उससे मिलता जुलता कुर्टा भी बना रखें और जिसको जैसा भी चाहिए वह इस हिसाब से यूज करता है आता हम कह सकते हैं कि सांस्कृतिक परभाव कभी एक तरफा नहीं होता है बलकि इसके जैसा होता है एक सिक्के के दो पहलू होते हैं उस हिसाब से सांस्कृतिक परभ 403च सटी साली विशयकर, अमेरिका की संस्कृति का प्रभाव अलगतार बढ़ता जा रहा है, बढ़ती जा रही हुआ है, मैंक्डुना्लडि करर के अंतरगत वैसा ही बनता जा रहा है, जैसा कि अमेरिका विक्सित देस है, और विक्सित देस होने के विज़े से वो हर एक देस में अपनी blueberry कंपपणों को स्थाबित कर रहा है और यह चाहरा है कि हर एक देश में किस प्रखार योगदान दिया वह किस प्रकार से योगदान दिया तो आपको पता है आज हमारे पास टैलेफॉन है तो आज आज anarch programme है आज हमारे पास यात यात के बहुत अच्छे साध है तो यह भी आपको बताई है जिसे अगर आऊ गए यह तो इंटरनेट हो गया इन सब चीज की वज़े से क्या वैसुकरल प्रभावित हो रहा है कि नहीं हो रहा है जाहिर से बात हो रहा है अगर मालो कि आप इंडिया में ब प्रोद्गी की का बहुत बड़ा योगदान है जैसे पहला पॉइंट लेखा है कि टेलिग्राफ टेलिपोन इंटरनेट के निवंत्यम अविस्कारों को ने विश्व के विभिन भागों के 20 संचार की क्रांति ला दिया है मैंने बताया यहीं बैटे बैटे आप अमेरिका जैसे देशन से वी बात करते हो कहीं भी बात कर सकते हो आगे च्पाई यानिकी मुद्रड की तकनीकी आने से विश्व के उपर बहुत बड़ा प्रभाव पड़ा है और पढ़ानी पढ़ाया अब किसी भी चीज को बिश्व के कोने कोने पहुचाना बहुत ज़्यादा आस विचार प्रसार में बहुत या योगदान दिया है खाद्यान फल मैं फ़ल सब्जीों के व्यपार श्रम लो प्रोडोगीक की वह ओधान जए वह बड़त है ओध में से डिमाग में सकता है जितने वह करा आ है तो देखिए पहला कोशन हमने क्या किया था पहला कोशन में किया था कि वैस्विकर से क्या इप्र है जो कि मैंने बहुत एच्छे डंग समझा दिया बाकि आप किसी भी चीज़ के नोट शीए आपको तो आप फटाक से आप सेवन जो डबल नाइन को कैसे प्रभावित किया और भारत में वैस्विकर को कैसे प्रभावित किया साथी साथ देखे तो भारत में वैस्विकर को कैसे प्रभावित के तो मैंने बताए दिया है वैस्विकर के सागरात्म और नकरात्म प्रभाव और इसके लावा वैस्विकर के वजए से जो विकास तो बताए दिया नेक किस हिसाब से अपना निभाया तो जाइड सी बात कर जगा पर टेक्नोलोजी तो आप देखी रहे हो साथ वीडियो कैसी लगी है कमेंट सक्षिल में जरूर बताईए और लेना है तो बताईए और ताइम निकालता हूं उस इसके लिए ताकि जादा नेक्स्ट वीडियो में अगले इंपॉर्टेंट कोस्टन के साथ अभी के लिए टेक कियर बाब बाए